तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के दो सबसे बड़े एक्टर्स हैं रामचरण और जूनियर NTR, जो 20 साल से इस इंडस्ट्री में हैं। और जब दोनों राजमौली साहब की आरआर में एक साथ आए, इन्होंने तो ग्लोबल स्टेज में आग लगा दी और अपना नाटू नाटू तो बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए ऑस्कर भी इंडिया ले आया। आरआरआर का तो आज भी डंका बजता है, अगर ये नहीं होती तो आज वेस्टर्न्स हमारी फिल्मों पर रिएक्शन वीडियोस नहीं बना रहे होते। अब जब आरआरआर की हाइप कम हो चुकी है और सबकी नज़रें जूनियर NTR और Koratala Siva की Devara पर है। Let's see what they have to offer us now. वैसे भी Devara ने इनकी कोलैबोरेशन की काफ़ी एक्साइटमेंट बना रखी थी काफ़ी समय से, जब ये टू पार्ट मूवी अनाउंस हुई थी तब से। खास करके Koratala Siva की रिसेंट फ्लॉप आचार्य के बाद, जो 2013 के बाद इनकी सबसे बड़ी फ्लॉप थी। Now we do know his history, इससे पहले मिर्ची जैसी ब्लॉकबस्टर Koratala Siva दे चुके हैं, तभी तो भाई Devara प्रोजेक्ट से उम्मीदें हमारी काफ़ी ज़्यादा हैं। तो अब जब Devara का पार्ट वन रिलीज हो चुका है तो ये मेहनत सफल रही या नहीं, इस वीडियो में हम बात करेंगे। And with that I welcome you all to my channel. Devara part one की कहानी सेट है रत्नागिरी नाम के कोस्टल विलेज में और इस पार्ट की पूरी कहानी फ्लैशबैक में चलती है, जहां Prakash Raj का कैरेक्टर सिंगप्पा रत्नागिरी के वॉरियर्स की कहानी सुनाता है। रत्नागिरी बेसिकली एक माउंटेनियस विलेज है जहां के वॉरियर्स उस माउंटेन के रिसोर्सेज को ब्रिटिशर्स से प्रोटेक्ट करते थे, जो ज़बरदस्ती घुसाते थे इनके विलेजेस में उन्हें लूटने के लिए। और रत्नागिरी की सेना ने ब्रिटिशर्स को मारकर इनके खून से समंदर लाल कर दिए, जिस वजह से उस समंदर को रेड सी भी कहा जाता है। बट आफ्टर इंडिपेंडेंस जब जंग लड़ने की ज़रूरत नहीं थी तो यहाँ के लोग गुजारा करने के लिए दे टर्न्ड इनटू पायरेट्स और एक लोकल मुर्गा नाम के आर्म सप्लायर के लिए स्मगलिंग का काम करने लगे। उनका काम बस इतना था, जो भी शिप रत्नागिरी के पास से गुजरेगा उसे लूटना है बीच समंदर में से, नो क्वेश्चंस आस्क्ड, जिसके बदले में उन्हें पैसे मिला करते थे। रत्नागिरी के विलेजेस चार सब विलेजेस में डिवाइडेड हैं, जिनके अपने अपने लीडर्स हैं और इन शिप्स को लूटने के लिए ये चारों विलेजेस के मेंबर्स एक टीम बनकर काम करते हैं और Devara इस टीम को लीड करता है। But when Devara gets to know कि उनकी इस स्मगलिंग से इनोसेंट लोगों की जानें जा रही हैं, then he realises कि जो भी वो काम कर रहा है वो एथिकली रॉन्ग है and he suddenly changed his mind और बाकी सभी मेंबर्स को भी ऑर्डर करता है कि कोई भी अब आर्म्स की स्मगलिंग और मुर्गों के लिए काम नहीं करेगा और अगर कोई करता है he will make sure कि वो ऐसा होने नहीं देगा। And on the other hand जो Saif Ali Khan का कैरेक्टर है बहरा, वो कम्प्लीटली ऑपोजिट है Devara से और एकदम दहशत फैलाने वाला आदमी है, सबके गले काट रहा है और ना जाने क्या क्या कर रहा है। वो इतना हॉट हेड है कि उसे कोई मतलब नहीं है कि कोई मर रहा है या जी रहा है, उसे बस अपने काम से मतलब है और पैसा कमाने से, cause he is pretty good at it. अब प्रॉब्लम कहाँ आती है, Devara जो पहले इनके साथ मिलकर काम कर रहा था अब वो इनके अगेंस्ट है और किसी को इलीगल एक्टिविटीज़ भी नहीं करने दे रहा है। अब भैरा को Devara से प्रॉब्लम है कि जब तक वो इसके रास्ते से नहीं हटेगा वो कुछ भी ऐसा काम नहीं कर सकते, जिसके लिए बहरा ने एक प्लान बनाया Devara को अपने रास्ते से हटाने के लिए। और अचानक Devara कई सालों के लिए कहीं गायब हो गया उस गांव से, लेकिन उसकी एब्सेंस में उसका खौफ अभी भी गांव में बना हुआ था कि अगर कोई स्मगलिंग के लिए जाता है तो उसका तो भाई काम तमाम। और इसी डर से गांव के सभी लोग इलीगल एक्टिविटीज़ करना छोड़ देते हैं और अपनी रोजी रोटी के लिए उन्हें फिशिंग की तरफ मुड़ना पड़ता है।
और वहीं दूसरी तरफ Devara का बेटा वरा अनहैप्पी है कि उसका बाप उसके परिवार और गांव वालों को अकेला छोड़कर जंगलों में जाकर रह रहा है। क्यों? क्योंकि वो एक तरह से गांव को प्रोटेक्ट कर रहा है उनकी गलत आदतों की वजह से। I know it seems silly but इतना भी नहीं है, there is more to it, जिसको जानने के लिए आपको मूवी देखनी होगी कि Devara वापस उस गांव में आया या नहीं। अगर मूवी नहीं देखना चाहते हो don't worry, आपको इस चैनल पर Devara Part 1 की ending explain भी मिल जाएगी और इस पार्ट के कुछ अनआंसर्ड क्वेश्चंस और नेक्स्ट पार्ट की थ्योरीज की वीडियो भी मिल जाएगी, जिनको जानने के लिए प्लीज़ चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करना और चैनल को ग्रो करने के लिए आप सपोर्ट करना। Thank you. सबसे पहले बात करूँ तो मूवी एंटरटेनमेंट के मामले में कहीं पीछे नहीं है और रत्नागिरी का जो वर्ल्ड अपने को देखने को मिला, वेल वो सलार और केजीएफ जितना इंटरेस्टिंग और कॉम्प्लेक्स तो नहीं है बट डिसेंट है। उनकी अपनी हिस्ट्री है, अपने ट्रेडिशंस हैं, एनुअल टूर्नामेंट्स हैं जो इस वर्ल्ड को यूनिक बनाते हैं। फिल्म की स्टोरी और लेंथ एक दूसरे को जस्टिफाई नहीं करती है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर आप ऑलमोस्ट तीन घंटे की मूवी बना रहे हो तो जिस वर्ल्ड के आधार पर मूवी बेस्ड है उसकी हिस्ट्री एस्टैब्लिश करने में आपको थोड़ा वक्त और लगाना चाहिए था। बट एनी how फिर भी मूवी आपको एंगेज करके रखेगी और Koratala Siva ने पार्ट वन की डायरेक्शन में तो ही गेव his all. जिस तरीके से cinematography, editing, production designs, set, makeup, CGI, VFX का यूज़ किया है, एक्स्ट्रॉर्डिनरी। तो ये सभी एलिमेंट्स वैसे इस मूवी की तारीफ के काबिल हैं। इन मामलों में आप निराश होकर नहीं जाओगे। और मेकअप में तो स्पेशली Saif Ali Khan इन लुंगी और आफ्टर इंटरवल वाली लुक में शानदार है। फिल्म का opening heist scene is simply breathtaking, जहां से ये रत्नागिरी के पायरेट्स एक कार्गो शिप से कंटेनर चुराते हैं और ये सीन काफ़ी इंटेंस और थ्रिलिंग भी है। Minute by minute scene gripping होता जाता है जब कोस्ट गार्ड्स उन्हें ट्रैक कर रहे होते हैं। Then we have शस्त्र पूजा के टाइम Devara और भैरा का फाइटिंग सीक्वेंस, जहां दोनों का एक एक हाथ कपड़े से बंधा होता है और उस पर आग लगती है एक पॉइंट पर, वो भी एक्सीलेंट है। और प्री इंटरवल बीच फाइट और पोस्ट इंटरवल के action sequences, specially pre interval वाला scene is another thing that you need to look upon, which worked well for me too. और लास्ट का शार्क सीन, इसे कोई कैसे भूल सकता है। हमने इससे पहले जूनियर NTR को टाइगर से लड़ते हुए देखा। Now this time he is taming a shark, one of the wildest scene from the whole movie. Now let's come to heart of the film, which is Anirudh Ravichander का बैकग्राउंड स्कोर, जिसने भाई फिर से साबित कर दिया है कि वो आज के टाइम के बेस्ट कंपोजर्स में से एक है। अनिरुद्ध का म्यूजिक सिर्फ बैकग्राउंड स्कोर नहीं है बल्कि इट्स अ कैरेक्टर इटसेल्फ, जिसने हर इमोशन में और ज़्यादा डेप्थ ऐड कर दी। मूवी देखने के बाद भी it stays with you and hits you hard until you are not over it. I am eagerly waiting for his next project Vettaiyan, जो रजनी सर के साथ है। और भी मैं अनिरुद्ध के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स देख रहा था जैसे Vikram two, Jailer two and many more. Seems like we are in for a good surprise. Devara में junior NTR is brilliant and there is a reason why he is called as man of masses. Fully mass entertainer है ये movie and he delivers his best for his fans. देखो यार, अगर आप जूनियर NTR के डाई हार्ट फैन हो तो मूवी देखकर आपको तो दो तीन दिन के लिए नींद नहीं आने वाली, और अगर फैन नहीं हो तब भी आपको जूनियर NTR की परफॉर्मेंस डिसअपॉइंट तो एटलीस्ट नहीं करेगी।
Devara के रूप में जो ग्रेविटास दिखता है that is pitch perfect. और जिस जर्नी में वो निकला है रत्नागिरी को ट्रांसफॉर्म करने की, it feels organic कि हाँ उसको अपने लोगों को लेकर एक उद्देश्य है और जब तक वो पूरा नहीं होता उसका काम खत्म नहीं हुआ है। And his desire to find peace for his people is natural. और आप भी एक तरह से उसके साथ साथ चल पड़ते हो जब वो रत्नागिरी को बदलने की जर्नी पर निकलता है। वरा के रोल में जूनियर NTR काफ़ी प्लेफुल है और मुझे अच्छा लगा ये देखकर कि there is a difference in both the characters the way he played them. NTR junior has done a good job maintaining this. और यार Saif Ali Khan एज बहरा में डेफिनेटली आपको लंगड़ा त्यागी की झलक दिखती है। कोई भी ऐसा कैरेक्टर देख लो, अगर आपको लंगड़ा त्यागी की Saif Ali Khan याद ना दिला दे तो I mean best यार। इसने लंगड़ा त्यागी में इतना अच्छा काम कर दिया था कि वो एक स्टैंडर्ड मेंटेन्ड है। और यार Saif Ali Khan काफ़ी सीजनड एक्टर है, उस, उसके लिए तो ऐसे कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर्स के ट्रेट्स को प्ले करना आम सी बात हो गई है अब तो। अब तो वो बहुत ईजिली पुल ऑफ कर लेता है ऐसे कैरेक्टर्स को। इन दोनों के कंपैरिजन में बाकी कास्ट को ज़्यादा शाइन करने का मौका ही नहीं मिला है, ऐसा लगा मूवी में। वैसे बाकी कास्ट भी अच्छी है, लेकिन इनके सामने ऐसे लगा कि उन्हें कुछ मेमोरेबल करने का चांस ही नहीं मिला। मुझे Prakash Raj भी पसंद है तो मैं उन्हें भी शाउट आउट ज़रूर दूंगा। And all the bad reasons why this movie didn't work out for me. पहले तो ये है कि फिल्म काफ़ी लंबी है, जो थोड़ा एग्जॉस्टिंग था मेरे लिए। ऐसा नहीं है कि मैं इतनी लंबी मूवी नहीं देख सकता हूँ, बट सेकंड हाफ में मैं थोड़ा मूवी से डिटैच होने लगा था। लेकिन लास्ट के 15 मिनट्स में मूवी फिर से अपनी पेस पकड़ती है एंड you get curious कि नेक्स्ट क्या होने वाला है मूवी में। And the next reason is Janhvi Kapoor का रोल, जो बहुत छोटा है, बस एक छोटे से कैमियो जैसा है। अगर आप उनमें से हो जो janhvi kapoor के लिए मूवी देखने जा रहे हो तो भाई इससे अच्छा है घर पर बैठकर ही मूवी देख लेना जब ओटीटी पर ये रिलीज होगी। और लास्टली Devara Part 1 का सबसे बड़ा ड्रॉबैक है उसकी प्रिडिक्टेबिलिटी। जैसे जैसे स्टोरी आगे बढ़ती है सब कुछ गेस करना ईजी लगता है, और ये इस वजह से है क्योंकि सस्पेंस एलिमेंट कंप्लीटली मिसिंग है, जिससे आप इंटरेस्ट लूज करना शुरू कर दोगे। सक्सेसफुल मल्टीपार्ट मूवीज जैसे पोन्नियिन सेल्वन, सलार और बाहुबली ने क्लिफ हैंगर्स को अच्छे से यूज किया था, जिससे उनके सीक्वल्स का वेट करना एक्साइटिंग था अपने लिए। और सेम ऐसा ही क्लिफ हैंगर Devara Part 1 में भी है, पर उसका impact I don't think so कि उतना पावरफुल होगा जिससे एक्साइटमेंट बनी रहेगी नेक्स्ट पार्ट के लिए। एनी how मेरा काम है आपको नेक्स्ट पार्ट की अपडेट्स देना और उन क्वेश्चंस को आंसर करना जो इस पार्ट में अपने को नहीं मिले हैं। उसके लिए एक मैं डेडिकेटेड वीडियो ला रहा हूं, तब तक ज़रूर बने रहिएगा मेरे साथ और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना फॉर मोर सच कंटेंट। और आपके क्या थॉट्स हैं Devara Part 1 को लेकर, प्लीज़ कमेंट्स में शेयर करना। Till then take care, have fun and thanks for watching this video.